नमस्कार, मैं प्रियंका और आज हम पहुँचे हैं बरवाला। जैसे कि आप सबको पता है कि शहरी निकाय चुनाव आ चुके हैं, घोषणा हो चुकी है। तो बरवाला से जो नगर पालिका के चेयरमैन पद के कैंडिडेट हैं रामकेश बंसल जी, आज हम उनसे बात करेंगे कि आखिर इनका चुनाव लड़ने का या चुनाव में आने का क्या मकसद है और ये किस लिए चुनाव में आना चाहते हैं, चुनाव लड़ना चाहते हैं, क्योंकि चुनाव बहुत सारे लोग लड़ते हैं लेकिन अपने वादों पे खरे नहीं उतर पाते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार बहन जी, और सबसे पहले तो मैं the Gajab Haryana channel की ओर से आज हमारी छोटी बहन हमारे कार्यालय में पहुंची है, मैं आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं।
Thank you sir. तो सर, जैसा आप चुनाव लड़ना चाहते हैं चेयरमैन पद के, तो चैयरमैन पद के चुनाव तो सर काफ़ी पहले भी लड़ चुके होंगे लोग और आगे भी लड़ेंगे, आपके बराबर में भी बहुत सारे लोग खड़े होंगे, लेकिन सर आप क्या अलग से करना चाहोगे जनता के लिए?
बहन जी ऐसा है, देखो नगर पालिका का गठन लगभग लगभग पैंतीस साल हो गए बरवाला में हुए और काफ़ी चेयरमैन बने हैं बरवाला के अंदर, लेकिन काम तो प्रयास तो उन्होंने भी किया है और काम भी करवाए है, लेकिन जिस तरीके से काम होने चाहिए थे उस तरीके से काम नहीं हो पाई। देख आपने देखा होगा अभी बरवाला में गए हो, काफ़ी जगह सीवरेज व्यवस्था वगैरह की दिक्कत बहुत ज़्यादा है, पीने के पानी की भी दिक्कत काफ़ी इलाके में है। सीवरेज व्यवस्था का तो देखो अभी कार्य चल रहा है, धीरे धीरे ये समस्या अभी जल्दी समाप्त हो जाएगी, विधायक जी पूरे प्रयास में लगे हुए हैं। लेकिन पीने के पानी की व्यवस्था है और भी काफ़ी प्रकार की समस्याएं बरवाला के अंदर है और इनको समय आने पर बिल्कुल ख़त्म करने का प्रयास करेंगे जी।
जैसे कि सर हम कुछ टाइम पहले यहाँ पर आए जिस रास्ते से, तो वहाँ पर इतना जलमग्न हुआ हुआ था बरवाला शहर, मतलब रोड इतना पानी से भरा हुआ था, अगर चाहे तो वहाँ पे मछली पालन भी कर सकते हैं या फिर धान भी लगा सकते हैं।
जी बहन जी। जी बहन जी। जी बहन जी।
तो सर उन समस्या को लेकर आपका क्या कहना है?
बहन जी ऐसा है, अभी कार्य चल रहा है और अभी एक स्टोरम वाटर की लाइन और डलने वाली है, सीवरेज की एक लाइन अभी डली है, दोनों साइड नाले बने हैं। साठ से सत्तर परसेंट तो इसी से हो जाएगा समाधान, लेकिन फिर उसके बाद अगर कोई ड्रेन वगैरह निकालनी पड़ी या अलग से कोई सीवरेज व्यवस्था का वो करना पड़ा तो उसके लिए वो भी करवाएंगे। ये समस्या नहीं रहने देंगे बरवाला के अंदर, ये हमारा वादा है बहन जी, बरवाला की जनता से।
मतलब जड़ से समस्या को ख़त्म कर दिया जाएगा।
बिल्कुल बहन जी, बिल्कुल बहन जी,
देखो सर, जैसे आप एक युवा नेता हो, तो आज के युवा ज़्यादातर कुछ काम करने की बजाय बेरोजगारी की वजह से मान लो या किसी भी वजह से मान लो नशे की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, तो सर युवाओं के लिए क्या पहल रहेगी आपकी?
जी बहन जी, जी बहन जी। सबसे पहले तो बहन जी मैं युवा नेता नहीं, मैं युवा बेटा हूँ बरवाला की जनता का, और बरवाला की जनता मेरे ऊपर पूरा पूरा विश्वास करती है। और बात रही बरवाला के अंदर नशे की, इसके ऊपर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने का कार्य करेंगे बहन जी। इसमें लोगों को भी जागरूक होकर के सहयोग करना पड़ेगा और पुलिस प्रशासन का सहयोग भी लेंगे। बिल्कुल प्रतिबंध लगवाने का कार्य करेंगे बहन जी इसके लिए।
सर जैसे युवा है, एक बेरोजगारी ने कितना बड़ा रूप ले लिया है कि युवा कहीं नशे की तरफ जा रहे हैं तो कहीं बदमाशी की तरफ जा रहे हैं, तो उनको बेरोजगारी से मतलब एक परे हटके कोई रोजगार दिलाने का भी काम बरवाला में किया जाएगा?
जी बहन जी। देखो, हमसे जैसा भी होगा उसके लिए पूरा पूरा प्रयास करेंगे। लोग बच्चों को जागरूक करेंगे और कोचिंग सेंटर वगैरह व्यवस्था है, ये व्यवस्था करने का कार्य करेंगे। हमारे से जैसा भी हो पाएगा इस दिशा में भी कार्य करने का प्रयास करेंगे।
तो सर जैसे हरियाणा के बच्चे खेल कूद में बड़े आगे रहते हैं और बरवाला से भी बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो खेल कूद में, तो उनके लिए क्या करना चाहोगे सर?
बहन जी, इस चीज़ से तो मेरा बहुत विशेष लगाव रहता है खिलाड़ियों के प्रति। बरवाला बरवाला नहीं, आसपास के गांव गुआंड है, वहाँ पर भी मैं बच्चों का कोई खेल प्रतियोगिता होती है तो जाकर के उनको सम्मानित करने का और सहयोग करने का कार्य करता हूँ। और बरवाला शहर में भी इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा मिले खेलों को, हमारी तरफ से चौबीस घंटे दरवाजे खुले हैं, किसी भी प्रकार का सहयोग चाहिए तो हम तैयार हैं।
देखो सर, आप सहयोग करते हो अच्छी बात है, बच्चे खेल कूद में आगे जा रहे हो वो अच्छी बात है, लेकिन सर बच्चों को प्रैक्टिस के लिए ग्राउंड जो चाहिए होते हैं उनके लिए बनवाने का कोई समाधान या फिर उनके लिए कुछ कोशिश आप?
स्टेडियम है जैसे बरवाला के अंदर, उसका कार्य अभी अधूरा पड़ा है। उसके अंदर ग्रांट वगैरह आई थी जो उसमें काफ़ी धांधली वगैरह हुई थी, उसको अभी पूरा करवाने का कार्य करेंगे बहन जी स्टेडियम को। और और भी जो किसी भी प्रकार की बच्चों को सुविधा चाहिए तो उसके लिए हम सरकारी कोटे से अलग हमारी तरफ से भी सहयोग करने के लिए तैयार हैं, इसके लिए कोई मनाही नहीं है।
एक सर बिजली और पानी की ऐसी समस्या है जो मतलब वो घर घर तक पानी नहीं पहुंचा है और बिजली की समस्या है, तो जनता के लिए क्या आप स्पेशल करना चाहोगे कि जनता तक पानी और बिजली पहुंच जाए?
देखो बहन जी, काफ़ी इलाका भी, भी है जहाँ पे पीने के पानी की व्यवस्था नहीं है। इसके लिए विशेष रूप से सरकार से पाइपें मंगवा करके और बजट मंगवा करके पानी, पीने का पानी तो बरवाला के हर कोने में पहुंचाने का कार्य करेंगे, विशेष रूप से कार्य किया जाएगा इसके लिए बहन जी।
एक सर हमने देखा कि बहुत सारे लोग अभी भी झोपड़ियों में रह रहे हैं, अगर बारिश आ जाती है तो मेरे ख्याल से उन झोपड़ियों में रह नहीं सकते, टपकती हैं झोपड़ियाँ, तो सर उनके आवास के लिए क्या कार्य किए जाएंगे?
जी बहन। इसके लिए बहन जी भारत सरकार ने, हरियाणा सरकार ने ये स्कीम चलाई हुई है प्रधानमंत्री आवास योजना, जिनके कच्चे मकान थे उनको ढाई ढाई लाख रुपए सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। और मेरे वार्ड से बात करें तो उनसठ परिवार ऐसे हैं जिनको, जो गरीब परिवार थे, ढाई ढाई लाख रुपए दिलवाने का कार्य किया है। और बाहर के वार्डों में भी मैंने बीस से तीस परिवार ऐसे हैं जिनको ढाई ढाई लाख रुपए दिलवाने का कार्य किया है। और जो लोग झोपड़ियों में रह रहे हैं जिनके पास प्लाट भी नहीं है, उसके लिए भी सरकार ने एक स्कीम चलाई है, जो किराए पे रहते हैं उनको मकान बना करके देने की। और काफ़ी शहरों में ये लागू भी हुआ, लेकिन बरवाला में तो लागू नहीं हुआ। लेकिन इसको विशेष रूप से मांग रख के सरकार से और ये हाँ बिल्कुल बरवाला के अंदर लागू करवाने का कार्य करेंगे बहन जी।
एक सर बच्चे पढ़ने में बड़े होशियार होते हैं लेकिन एक आर्थिक स्थिति परिवार की स्थिति खराब होने के कारण वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि उनकी आर्थिक स्थिति इतनी खराब होती है बच्चा इंटेलिजेंट होता है लेकिन वो अपने बच्चे पे पैसा नहीं लगा सकते। तो सर उनके लिए क्या रहेगा बच्चों के लिए?
देखो इन इस तरह की व्यवस्था के लिए जो सरकार से हो सकता है वो सरकार से करवाएँगे। और अगर ऐसा कोई बच्चा है उसके लिए मैं भी चौबीस घंटे तत्पर हूँ। कभी भी मेरे को इस तरह के किसी बच्चे के लिए सहयोग चाहिए तो मेरे दरवाजे चौबीस घंटे खुले हैं, कभी भी आए और मेरे से मिले, मैं उसका सहयोग करने के लिए तैयार हूँ।
तो सर अभी आप चुनाव जो चैयरमैन पद के उम्मीदवार हो आप उससे पहले भी आपने कोई चुनाव?
इससे पहले पार्षद का चुनाव लड़ा था बहन जी और बरवाला वार्ड की जनता ने आशीर्वाद दिया था और मेरे को चुना था। पाँच साल वार्ड की जनता की सेवा की है और वार्ड की जनता के साथ साथ पूरे शहर में मेरा आना जाना रहा, चाहे कोई संस्था हुई चाहे कोई स्कूल हो या हर जगह मेरे से जैसा भी हुआ मेरा सहयोग रहा है।
तो सर पहले से ही आपका बैकग्राउंड राजनीति रहा या फिर आप उधर से ही मतलब राजनीति में आए हो?
शुरू दिन से ही सेवा करने का भाव मन में था तो इसीलिए राजनीति को के रास्ते को चुना है बहन जी। इससे पहले तो देखो अभी तो पढ़ाई का ही वो चल रहा था, उसके बाद बस राजनीति में शुरुआत की है।
मतलब समाज सेवा का मन में आया तो आपने राजनीति जरिया चुना। तो सर आप किसी पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ रहे हो या अपनी तरफ से ही?
अभी देखो ये तो अभी घोषणा होगी, पार्टियाँ घोषणा करेगी और मैं तो देखो सरकार के साथ हूँ, भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी ये सरकार के साथ हैं, सरकार से ही काम करवाने हैं और सरकार ही कार्य कर सकती है जी। देखो वो तो पार्टी पे डिपेंड है, अभी क्या होगा क्या नहीं, चुनाव लड़ना बस ये है जी।
जैसा कि हमने रामकेश बंसल जी से कुछ सवाल पूछे, अगर आपके मन में रामकेश बंसल जी से सवाल पूछने की कोई आप कुछ पूछना चाहते हैं या कोई भी सवाल पूछ पूछ कर इनसे बताना चाहते हैं कि हमें ये करवाना है अपने शहर में और हम ऐसा नेता चुनना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में भी हमें ज़रूर बता सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपको भी पता चले कि आपके शहर में आने वाला नेता कैसा है।